हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में सभी दर्शकों की स्वागत है। बहुत बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं प्रॉन आलू से, आलू डाल के पतली कारी। अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा प्लीज़। तो इस तरह हम नमक हल्दी लगा के अभी आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे और फिर हम अगले स्टेप बढ़ते हैं। मैंने रख दिया था प्रॉन को मैरिनेट करके, आप देख सकते हैं। हल्दी नमक डाल के आधा घंटा छोड़ सकते हैं। और आलू डालेंगे दो, आप किसी भी तरह काट के डाल सकते हैं। और हरी मिर्ची काट लिया, टमाटर, और मैंने दो प्याज लिया। एक प्याज मैंने काट के ऐसे स्लाइस में डालूंगी और आधा प्याज मैं पीस के डालूंगी। तो चलिए हम आलू फ्राई कर लेते हैं। तब तक आयरन वाली कढ़ाई रख दिया और इसमें दो चम्मच करीब सरसों की ऑयल ऐड कर दी। फ्लेम को ऑन कर दिया मैंने। मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन कूट लिया था इसमें, और दरदरा सा कूट के डालने से ना फटाफट पीस जाता है। और हरी मिर्ची हमने कटा हुआ डाल दिया और आधा प्याज ऐड कर दी। और टमाटर भी मैंने थोड़ा काट के डालेंगे और थोड़ा प्यूरी बना के डालेंगे। आलू आलू जो है देख सकते हैं हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। इन्हें अभी प्लेट आउट कर लेते हैं। फिर हम जो प्रॉन को नमक हल्दी लगा के रख दिया था उन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो प्रॉन हमारा फ्राई हो गया है, इन्हें भी हम प्लेट में उतार लेते हैं। पर बाकी जो बचा हुआ ऑयल है ना उसमें और थोड़ा ऑयल ऐड कर देंगे। प्रॉन को ज़्यादा फ्राई नहीं करनी है, आप देख सकते हैं हल्का हल्का एकदम से करके हम ले लेंगे।
थोड़ी सी मैंने स्पाइसेस ले लिया इसमें, दो हरा इलायची, दो टुकड़ा दालचीनी और काली मोटी इलायची, लौंग और काली मिर्ची, तेज़पत्ता और जीरा। इन्हें आप कूट के भी डाल सकते हैं, ऐसे साबुत भी डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा तड़क जाए तो हम प्याज और हरी मिर्ची ऐड करेंगे, जो कटा हुआ था हमारा। इन्हें थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अगर ये वीडियो हमारा अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा प्लीज़। तो इनको अच्छी तरह भून लेंगे सुनहरा कलर करके इस तरह। फिर हम पिसा हुआ जो मसाला पीस लिए हैं ना, उन्हें ऐड करेंगे। फिर मसाला एक एक करके आप इस इसी मेथड से एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। हमारी मेथड में एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगेंगे खाने में, स्वादिष्ट भी बहुत हो। यहाँ पे देख सकते हैं प्याज को एकदम से गोल्डन ब्राउन कर लिया है। अब नहीं पकाने हैं, हम एक एक करके मसाला ऐड कर देते हैं। धनिया पाउडर एक चम्मच और एक चम्मच करीब मैंने लाल मिर्ची डाल दिया और आधी चम्मच करीब मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया। अब हाँ पिसी हुई मसाला जो है ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने पिसा हुआ मसाला को ऐड कर दी, आप देख सकते हैं। और फ्लेम को एकदम स्लो कर दिया है ताकि अच्छी तरह आराम से भून जाए। और जो जार में मैंने मसाला ग्राइंड करी थी ना, थोड़ा सा पानी उनमें डाल करके मैंने मसाला भी ले लिया। तो चलिए अभी आराम से दस मिनट इन्हें भूनने दीजिए, तब तक हम धनिया पत्ते वगैरह काट लेते हैं। ये दोस्तों हमारा मसाला जो है आप देख सकते हैं, ऑयल और मसाले मसाला बिल्कुल सेपरेट हो गया है। अब हम नमक ऐड करेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालिएगा, क्योंकि मच्छी में भी हमारा प्रॉन में भी नमक और हल्दी लगा के हमने रखा था। और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया अभी इनमें हमने ऐड कर दी। प्रॉन वैसे मैंने कई तरह कई किस्म का मैंने बना के डाला है, भिंडी प्रॉन, चलता प्रॉन, मसाला प्रॉन और अभी प्रॉन की झोल बना रही हूँ। करी करी तो इसको नहीं बोलते हैं, पतली वाली झोल भी बोलते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इनमें आलू और प्रॉन को ऐड करके पाँच मिनट करीब हम भूनेंगे, फिर हम पानी ऐड करेंगे।
तो अब हम क्या करेंगे, चार मिनट, चार से पाँच मिनट भून लिया। अब हम इन्हें पानी ऐड करेंगे। हमें जितना ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से हम पानी ऐड करेंगे।
ऐसे।
और एक कटोरी करीब हमने पानी ऐड करनी है इसमें। लेकिन हमारा कढ़ाई जो है ना छोटा पड़ रहा है, हम ट्रांसफ़र कर लेंगे दूसरी कढ़ाई में। तो हमने दूसरी कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है और हमें जितना ग्रेवी चाहिए उसी हिसाब से हमने पानी ऐड कर दी। और अब एक लीड ढक देते हैं, दस मिनट के लिए पकने देते हैं ताकि आलू और मच्छी जो है ना अच्छी तरह पक जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा सब्ज़ी जो है हमने बना ली है, दस मिनट पक चुके हैं। हम अभी आलू को काट करके देखते हैं। ये देखिए आलू एकदम फर्स्ट क्लास बॉइल्ड हो गया है। तो अभी प्लेट करते हैं। चलिए मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छा रहिए। थैंक यू सो मच मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।